आप लोग राष्ट्रीय स्तर के कानूनों के बारे में पढ़ते होंगे और आप लोग राज्य स्तर के कानूनों के बारे में भी पढ़ते होंगे, और फिर आप लोगों के दिमाग में एक सवाल जरूर आता होगा कि ये सब कानून बनाता कौन है और इसे बनाने की प्रक्रिया, प्रोसेस क्या है। और आप देखते हैं कि बहुत सारे कानून पुराने अंग्रेजों के समय बनाए गए थे, तो उन्हें रद्द भी किया जाता है। तो उन्हें रद्द कैसे करते हैं और उन्हें बनाते कैसे हैं, ये दोनों सवाल आपके सामने आते हैं। तो मुझे लगता है कि राज्य स्तर के कानून की बात करें तो आप सभी जानते हैं कि राज्यों में ही लागू होते हैं, जिस राज्य में बनाए जा रहे हैं उसी राज्य के अंदर लागू होते हैं। लेकिन जो राष्ट्रीय स्तर का कानून रहता है वो पूरे देश के लिए रहता है। और पहले आप देखते थे कि जम्मू कश्मीर में 370 और 35 ए हुआ करता था, और बहुत सारे कानून ऐसे भी रहते थे जो जम्मू कश्मीर में लागू नहीं होते थे। लेकिन आपने देखा है कि 370 और 35 से हटा दिया गया, जम्मू कश्मीर को दो भागों में बांट दिया गया। अब आप देखेंगे लद्दाख है और जम्मू कश्मीर दोनों केंद्र शासित प्रदेश हैं, लेकिन दिल्ली की तरह जम्मू कश्मीर में आपकी विधानसभा आपको देखने को मिलेगी। अब वो सभी कानून यहाँ भी लागू होंगे जो बाकी राज्यों में लागू होते हैं। और राज्य में अगर कानून बनाने की बात करें तो आप देखते हैं कि राज्य में आपके विधानमंडल होता है, जिसमें आप देखते हैं कि विधानसभा होती है और विधान परिषद भी होती है। लेकिन याद रखिए, विधान परिषद हर राज्य में नहीं है और आपका राज्यपाल होता है। देखिए, राज्य में कोई प्रस्ताव आता है कानून बनने के लिए, पहले आप देखते हैं कि वो विधानसभा और विधान परिषद में आता है, जहां विधान परिषद नहीं है वहां विधानसभा में आता है, उस पर चर्चा होती है। उसके बाद आप देखिए कि विधानसभा से पारित होने के बाद राज्यपाल उस पर सिग्नेचर करते हैं, सहमति बनाते हैं, सहमति देते हैं अपनी, और वो कानून बन जाता है। अगर इसी तरह हम लोग राष्ट्रीय स्तर पर चलें, केंद्रीय कानून की बात करें, तो आप देखते हैं कि हमारी संसद है और संसद में आप देखते हैं कि आपका राष्ट्रपति होता है, संसद का भाग है, राज्यसभा है और लोकसभा है। और संविधान के मुझे लगता है कि भाग पांच को आप लोग पढ़े होंगे। और राष्ट्रपति की बात करें तो संविधान का आर्टिकल अनुच्छेद बावन कहता है कि भारत का एक राष्ट्रपति होगा। और फिर आप लोग अनुच्छेद 79 यानी कि उन्यासी को पढ़िएगा, ये संसद के गठन की बात करता है। अनुच्छेद 80 को आप लोग पढ़ेंगे तो राज्यसभा की संरचना की बात करता है। अनुच्छेद इक्यासी लोकसभा की संरचना की बात करता है। और वर्तमान में अगर हम लोग लोकसभा और राज्यसभा की बात करें तो आप देखेंगे कि राज्यसभा में वर्तमान में कितने सदस्य हैं, बताइए। 245 सदस्य आपको देखने को मिलेंगे, जिसमें से 233 सदस्यों का चुनाव आपके विधायकों के द्वारा होता है और 12 सदस्य आपके मनोनीत किए जाते हैं राष्ट्रपति के द्वारा। वहीं अगर हम लोग लोकसभा सदस्यों की बात करें तो वर्तमान में 543 सदस्य हैं लोकसभा में और इनका चुनाव डायरेक्ट जनता के द्वारा, मतदाताओं के द्वारा होता है। ठीक है, ये आप लोग याद रखिएगा। अब आप लोग कहोगे कि राष्ट्रपति का चुनाव कैसे होता है, तो राष्ट्रपति के चुनाव में आप देखेंगे कि आपके विधानसभा सदस्य, राज्यसभा सदस्य और लोकसभा सदस्य, निर्वाचित सदस्य, मनोनीत सदस्य भाग नहीं लेते हैं, निर्वाचित सदस्य राष्ट्रपति के चुनाव में भाग लेते हैं। ठीक है, तो अगर केंद्रीय स्तर यानी कि राष्ट्रीय स्तर पर कोई कानून बनाना है तो आप देखते हैं कि पहले आपका राज्यसभा लोकसभा में कोई प्रस्ताव आता है, उस पर चर्चा होती है, उसके बाद आप देखिए लोकसभा राज्यसभा से पारित होता है और राष्ट्रपति की सहमति मिलती है, हस्ताक्षर होते हैं, वो कानून बन जाता है। यही प्रक्रिया है इसकी। और एक और याद रखिएगा, आप लोगों के मन में ये भी सवाल आ सकता है कि मान लीजिए कि जब लोकसभा और राज्यसभा के सत्र ना चल रहे हो, बैठकें ना हो रही हो, अगर उस समय कोई कानून की जरूरत है तो क्या होगा? अध्यादेश के बारे में आप लोग पढ़े हैं, संविधान का अनुच्छेद 123 पढ़े हैं, अनुच्छेद 1 2 3 की बात कर रहा हूं, अनुच्छेद 123 की। इसमें राष्ट्रपति को अध्यादेश जारी करने की शक्ति मिली हुई है और आप देखेंगे अध्यादेश कानून के बराबर ही शक्ति रखता है, लेकिन आप देखिए अध्यादेश राष्ट्रपति जारी कर देता है, उसके बाद क्या रहता है कि आगे अध्यादेश की अधिसूचित होने के बाद इसे संसद में जब बैठक होगी उसके छह सप्ताह के भीतर संसद द्वारा अनुमोदित किया जाना आवश्यक होता है और संसद या तो इस अध्यादेश को पारित कर सकती है या अस्वीकार कर सकती है, अन्यथा छह सप्ताह की अवधि के बीत जाने पर अध्यादेश प्रभावहीन हो जाएगा, उसका कोई महत्व नहीं रह जाएगा। एक बात आप लोगों ने देखी होगी, तीन कृषि कानून आए हुए थे हमारे देश में और अध्यादेश के रूप में आए हुए थे। फिर आपने देखा है कि लोकसभा राज्यसभा की जब बैठकें शुरू हुई, सत्र शुरू हुआ, तो वहां भी पास करवा लिए गए। लेकिन आपने देखा होगा कि हमारे किसानों ने लंबे समय तक आंदोलन किया, उसके बाद आप देखिए कि सरकार को वो कानून वापस लेने पड़े। तो वो अध्यादेश के जरिए पहले लाए गए थे, फिर उन्हें बाद में आप देखिए पास करवाया गया था लोकसभा और आपकी राज्यसभा से। तो बहुत सारे सब, सारे कानून ऐसे भी हैं कि अभी आप देखेंगे कि रद्द किए जा रहे हैं जो अंग्रेजों के समय के थे। भारत का संविधान संसद और विधानमंडल को कानून बनाने और कानून निरस्त करने की शक्ति देता है। अगर एक क्वेश्चन कहीं पूछा जा रहा है, कोई आपसे पूछ रहा है कि जो कानून है ये बनाने की और निरस्त करने की शक्ति किसके पास है, राज्य में आप देखेंगे विधानमंडल के पास है और केंद्र में आप देखेंगे संसद के पास है। और यह शक्ति अनुच्छेद 245 के तहत दी गई है और सरकार कानून को दो तरीकों से निरस्त कर सकती है। एक तरीका विधेयक लाकर कानून को निरस्त करना और दूसरा तरीका है कानून निरस्त करने के लिए अध्यादेश जारी करना। देखिए, विधेयक कहने, कहने का मतलब यह होता है कि जब तक राज्यसभा लोकसभा में कोई प्रस्ताव रहता है तो उसे विधेयक ही कहते हैं। और जैसे ही राज्यसभा लोकसभा से पारित होता है, राष्ट्रपति की सहमति बनती है, वो कानून बन जाता है। और इसके साथ ही एक और तरीका से कानून, तरीके से कानून समाप्त हो सकता है, इसे हम सनसेट क्लॉज कहते हैं। और ये प्रावधान कानून बनाने के साथ ही कानून में जोड़ा जाता है और इसमें यह लिखा होता है कि किस दिन से कानून लागू होना बंद हो जाएगा और अप्रभावी हो जाएगा। यानी कि जब आप देखिए कानून बनाया जा रहा होगा उसी समय एक डेट लिख दी जाएगी कि इस तारीख तक ये कानून रहेगा, इसके बाद ये अप्रभावी हो जाएगा, यानी कि कानून लागू नहीं होगा। और इस तरह का प्रावधान अक्सर टैक्स और अन्य आर्थिक कानून में किया जाता है। और एक इसका उदाहरण संविधान का अनुच्छेद 334 भी है। और अन्य तरीकों की बात करें तो किसी भी कानून को वापस लेने की प्रक्रिया लगभग उसी तरह होती है जिस तरह की प्रक्रिया संसद में कानून को बनाए जाने के लिए अपनाई जाती है। और इसमें कई चरण होते हैं, हम बारी-बारी से सभी चरणों पर चर्चा कर लेते हैं। पहले चरण में जिस कानून में संशोधन हो, होना होता है, देखिए बहुत सारे कानून ऐसे भी होते हैं कि बिल्कुल रद्द नहीं कर देते हैं, उसमें परिवर्तन कर देते हैं, ठीक है। और जिस कानून को रद्द किया जाना होता है उसे उसके संबंध में कानून मंत्रालय संबंधित मंत्रालय को सूचित करता है और इसके बाद दूसरे चरण में उसे संबंधित मंत्रालय के मंत्री संसद में विधेयक पेश करते हैं। और तीसरे चरण में संसद के दोनों सदनों से यानी लोकसभा और राज्यसभा से इस विधेयक को बहुमत से पारित कराया जाता है और दोनों सदनों से पारित होने के बाद चौथे चरण में इस विधेयक को राष्ट्रपति के पास भेजा जाता है और अंतिम पांचवें चरण में राष्ट्रपति इस विधेयक को अपनी सहमति देता है और राष्ट्रपति की मुहर लगते ही सरकार अपने गजट में एक अधिसूचना के माध्यम से उस कानून को समाप्त होने की जानकारी देती है। यानी कि आप देख रहे हैं कि लगभग जिस तरह से, जिस प्रक्रिया से, जिस प्रोसेस से कानून बन रहा है उसी से लगभग आप देखेंगे खत्म भी हो रहा है। जब आप देखते हैं कोई कानून आना होता है, बनाना होता है, जरूरत है कानून की, तो राज्यसभा लोकसभा में लाया जाता है, उस पर चर्चा की जाती है, उसे पास करवाया जाता है। फिर आप देखते हैं कि राष्ट्रपति साहब के पास जाता है, वो उसे पास करते हैं, वो उस पर हस्ताक्षर करते हैं, कानून बन जाता है। और इसी तरह आप देख रहे हैं कि जिस कानून को खत्म करना है उस मंत्रालय को आप देखिए भेजा जाएगा हमारे कानून मंत्री के द्वारा। फिर वो मंत्री आप देखेंगे उसे लोकसभा राज्यसभा में विधेयक के रूप में एक तरह से प्रस्तुत करेगा, प्रस्ताव के रूप में। फिर आप देखेंगे उस पर चर्चा होगी और उसे क्या करना होगा, पारित कराना होगा। और दोनों सदनों से पारित होने के बाद ये विधेयक राष्ट्रपति साहब के पास भेजा जाएगा।
कि लीजिए साहब, ये हमने यहाँ से कर दिया है, अब जो भी खाना पूर्ति बची हुई है उसे आप पूरा कर दीजिए। और अंतिम चरण में आप देखें कि राष्ट्रपति साहब उस पर अपनी सहमति दे देंगे और वो कानून खत्म हो जाएगा। और राष्ट्रपति साहब की जैसे ही मोहर मतलब सिग्नेचर उनका होगा, और सरकार क्या करेगी उसके बाद गजट में एक अधिसूचना जारी कर देगी और कह देगी कि इस कानून का समाप्त हो चुका है और जानकारी आप लोगों को दे देगी। तो यही कहानी है। और इसी तरह आप देखेंगे राज्यों में भी आप लोगों को देखने को मिलता है। और आप देखिए समय समय पर बहुत सारे नए कानूनों की जरूरत पड़ती रहती है, पुराने कानून खत्म किए जाते हैं। अब आप सोचिए कि अंग्रेजों के समय बहुत सारे कानून बनाए गए थे, अब हम लोग आज़ाद हो चुके हैं, 15 अगस्त 1947 में हम लोग आज़ाद हो चुके हैं, तो हमें अपने हिसाब से कानून बनाने होंगे। अंग्रेजों ने अपने हिसाब से कानून बनाए थे, तो आप देखिए वही प्रक्रिया चलती रहती है। लेकिन मुझे लगता है कि एक सामान्य जानकारी होना चाहिए, भारत में रह रहे कानूनों के बारे में आप लोग हर रोज़ सुनते भी रहते हैं। और वैसे तो मुझे लगता है कि हर किसी को संविधान पढ़ना चाहिए, हमारी न्यायपालिका हो, चाहे आप देखिए विधायिका हो, सबके बारे में आपको मालूम होना चाहिए कि हमारे नेता किस तरह से चुने जा रहे हैं, कैसे कानून बन रहे हैं, क्या हो रहा है। ये लोकसभा राज्यसभा की बैठक चलती है ना, जो विधानसभा की बैठक चलती है ना, इसमें आप देखिए कि लाखों करोड़ों रुपए खर्च होते हैं और फिर भी आप देखते हैं कि चर्चा नहीं होती है, बहस नहीं होती है। और उसके बाद आप देखिए सरकार को वापस ले भी लेने पड़ते हैं कानून। अब आप देखिए किसान जो कृषि कानून आए हुए थे उन पर अच्छे से चर्चा हुई होती, किसानों को शामिल किया जाता, जो किसान संगठन है उन्हें भी शामिल किया जाता, उनसे भी राय मशवरा किया जाता, तो शायद इतने किसानों की हमारे मतलब शहीद भी एक तरह से आप कहिए वो उनकी डेथ भी ना होती और इतना समय बर्बाद ना होता और इतना सब ना झेलना पड़ता उन्हें। चलिए, तो यही कहानी है। और देखिए जिसके पास बहुमत होता है वो अपना कर लेता है। अभी आप देखिए वर्तमान में जो सत्ता में है उसके पास भारी बहुमत है, लोकसभा में तो भारी ही है, वो राज्यसभा में व्यवस्था कर लेती है आराम से बहुमत के लिए। चलिए, और कोई टॉपिक हो इस तरह का तो आप लोग बता सकते हैं, उसके बारे में भी हम लोग बात कर लेंगे और आपको जानकारी देते रहेंगे।